दोस्तों, मैं हरिंदर बड़ी आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel techknowfun में। 5G कब तक आएगा, 5G की क्या इंटरनेट स्पीड होगी, क्या ये कॉस्ट करेगा, कितनी इसकी प्राइस होगी, कौन सी कंपनी इसे पहले लेके आएगी, किस देश में ये पहले आएगा, ये सवाल सभी के जो मन में है अभी आ रहा है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि 5G क्या है। ये जो G लगा देते हैं 4G, 3G, 2G, 5G, ये आखिरकार हैं क्या, इनके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, नीचे दिए गए रेड बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसे दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। हम आपके लिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से जुड़ी न्यूज़, टेक्नोलॉजी वीडियोज़, कुछ मोबाइल की अनबॉक्सिंग, रिव्यूज़ हम आपके लिए लेके आते रहते हैं। आपकी सपोर्ट क्या हो सकता है तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब किए और वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर कीजिएगा और यदि आपको वीडियो के अंदर कुछ कमी यदि आपको नजर आए तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा, हम हमारे आने वाले वीडियो में उनको सुधार करेंगे। तो चलिए बात करते हैं 5G के बारे में। तो हर 10 साल के अंदर जो है मोबाइल की जो जनरेशन है वो तकरीबन हर 10 साल के अंदर चेंज होती रहती है। जो नेटवर्क बैंड की जो जनरेशन है, यहाँ पे G से मतलब जनरेशन से है, तो ये फिफ्थ जनरेशन जो है 5G जो कहा जा रही है, फिफ्थ जनरेशन होगी नेटवर्क की जो हम यूज़ करेंगे आने वाले फ्यूचर में। तो जो सबसे पहले हमारे पास मोबाइल फ़ोन जो आए थे उनके अंदर जो है हम फर्स्ट जी नेटवर्क यानी 1G network हम यूज कर रहे थे। उसके बाद में 1980 के अंदर जो है 2G network introduce हुआ। इसके अंदर हमें GPRS वगैरह भी जो है थोड़ा सा यूज़ करने लगे और इसके अंदर हम इंटरनेट भी यूज़ करने लगे थे। 1990 के अंदर जो है 3G network introduce हुआ और हम जो है 3G speed का जो है यूज़ कर सकते थे और इसके अंदर जो है हमें 1 Mbps तक की इंटरनेट स्पीड मिल जाया करती थी। यदि हम बात करें 2000 की, तो 2000 के सत्र के अंदर हमें जो है 4G introduce हुआ और हम 4G network है उसका फ़ायदा उठाने लगे और यहाँ पे हमको इंटरनेट स्पीड जो है वो थोड़ी और ज़्यादा मिलने लगी। इंटरनेट स्पीड अप टू 10 Mbps की स्पीड हमें मिलने लगी और इससे ज़्यादा भी अप टू 100 Mbps तक की स्पीड जो है हमें 4G के कारण जो है मिलने लगी। अब 2010 का जो शतक है यानी 2000 दशक है 2010 का, इसके अंदर हमें जो है 5G introduce हुआ है। तो 5G किस देशों में आया है, भारत में कब तक आएगा, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, क्या इसके जो है डिसएडवांटेज होगी, इनके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। दरअसल 5G क्या है? 5G जो है एक नेटवर्क जनरेशन है, नेटवर्क स्पेक्ट्रम की जनरेशन है। इसके अंदर जो हम यूज़ करेंगे जो नेटवर्क बैंड, उनकी जो फ्रीक्वेंसी होगी वो होगी 3400 मेगा हर्टेज, 3500 मेगा हर्टेज और 3600 मेगा हर्टेज। ये तीन बैंड के अंदर हम यूज़ कर सकते हैं। तो 3500 मेगा हर्टेज जो बैंड है ये 5G के लिए आइडियल बैंड जो माना गया है और ये जो है मिलीमीटर वेवलेंथ के ऊपर जो है ये फ्रीक्वेंसी वर्क करेगी। और यदि हम बात करें तो भैया हम भारतीयों को ना सारी चीज़ें समझने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। 5G को हम किसी दूसरे देश का आविष्कार बताएंगे, लेकिन दरअसल यदि एक तरीके से हम माने तो ये इसका सारा श्रेय जो है वो भारत के एक वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बोस को जाता है। जी हाँ, उन्होंने 1985 के अंदर जब लोग 2G की बात कर रहे थे, 1985 के अंदर उन्होंने जो ये मिलीमीटर वेव है इनकी खोज कर ली थी और उन्होंने बताया था कि वो इसका यूज़ कम्युनिकेशन के लिए कर सकते हैं, लेकिन हम इस बात को समझ नहीं पाए क्योंकि हमें थोड़ा लेट समझ में आता है। तो बात करते हैं इसके अंदर क्या हमारी इंटरनेट स्पीड हमें इसके अंदर मिल पाएगी। इसके अंदर जो है हमें 10 गीगाबाइट पर सेकंड से लेके 100 गीगाबाइट पर सेकंड तक की इंटरनेट स्पीड जो है हमें इसके अंदर इजीली जो है हम यूज़ कर सकते हैं। और इसका जो यूज़ बेसिकली हो पाएगा वो हो पाएगा ऑटोनोमस कार और या फिर हम कहें वर्चुअल मेमोरी के अंदर जो है इनका यूज हो सकता है, वर्चुअल स्टोरेज के अंदर हम इनका यूज कर सकते हैं। तो इसका जो एक यदि बेनिफिट की हम बात करें तो इसका जो लेटेंसी है जो इसका वो है 1 मिली सेकेंड जो है, 1 मिली सेकेंड इसका जो है MS 1 MS इसकी लेटेंसी है, यानी इसका जो कवरेज है वो 100% रहेगा, कनेक्टिविटी 100% रहेगी। इसके अंदर इजीली यदि हम बात करें तो हम 4G के मुकाबले जो है 100 टाइम्स ज़्यादा डिवाइस जो है हम पर यूनिट इसके अंदर कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इसका डिसएडवांटेज ये है, इसकी जो रेंज होगी, इसकी जो कनेक्टिविटी रेंज होगी वो रेंज कम होने वाली है 4G के मुकाबले, क्योंकि ये जो है मिलीमीटर वेवलेंथ जो है उनके ऊपर वर्क करेगा, तो इनकी जो आसानी से ये ऑप्टिकल्स हो सकते हैं और इसके लिए जो है हमें ज़्यादा टावर या ज़्यादा जो है डिवाइसेज इनके लगाने पड़ेंगे कनेक्टिविटी के लिए। दो तरीके की कनेक्टिविटी के अंदर हमें देखने को मिल सकता है। इसकी बात करें तो ये हमें जो है ब्रॉडबैंड और ये wireless कनेक्टिविटी दोनों के अंदर ही देखने को मिलेगा। जो ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी है वो इसकी जो है कम कॉस्टली हो सकती है यदि तुलना करें हम wireless कनेक्टिविटी के बारे में। तो अब बात करते हैं कि भैया भारत में ये कब तक आ सकता है। मेरे अनुमान के अकॉर्डिंग जो है ये भारत के अंदर हमें 2022 से 2025 के बीच में देखने को मिल सकता है और ये लॉन्च हो चुका है। सबसे पहले इसे लॉन्च किया है साउथ कोरिया ने और जापान, USA और चाइना इसे लॉन्च करने वाला है। साउथ कोरिया ने जो है ये 3 अप्रैल 2019 को लॉन्च कर दिया है और सबसे पहले 5G use किया गया सैमसंग के S10 mobile के अंदर, जो है गैलेक्सी S10 mobile के अंदर 5G use किया गया। सैमसंग ने 5G mobile phone जो है वो बनाने का काम शुरू कर दिया है। हुआवे ने भी हुआवे मेटेक्स जो है अपना 5G phone जो है वो निकाला है।
तो ये थी 5G के बारे में हमारी कुछ बातें। और यदि हम बात करें तो ये इसके अंदर डेटा कनेक्टिविटी की स्पीड तो हमें बहुत ज़्यादा मिल पाएगी, लेकिन हमें जो डेटा कैपेसिटी है वो हमारे डेटा यूजेज जो है वो इंक्रीज हो जाएंगे। तो इसका यूज हम स्मार्ट होम वगैरह के अंदर कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो रिस्पॉन्डिंग टाइम है ये क्विक रिस्पॉन्ड करता है आपको जो है, मतलब कि लेटेंसी की यदि बात करें तो यहाँ पे हमें 1 ms की लेटेंसी मिल पाती है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। अब देखते हैं भैया इंडिया के अंदर ये 2022 से 2025 के बीच में कब तक आ पाता है, कौन सी कंपनी इसको सबसे पहले इंट्रोड्यूस करती है और क्या रहता है। आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही था, तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके यही प्यार बना रहा तो हम जल्दी ही 1000 सब्सक्राइबर हैं वो कंप्लीट कर लेंगे। तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा थोड़ा सा, मेरे को पता है आपको वीडियो पसंद आए। धन्यवाद।